गोल्ड मैडल वाली बहू सपना के पिता एक गरीब किसान थे मा पिता खेट में काम करते तो पीछे से सपना गाओं के बच्चों के साथ हौकी खेलती एक दिन शाम को सारा दिन खेलती रहती है यह नहीं के छोटे भाई को संभाले सपना खुशी से पिता के गले लग जाती है और बहार चली जाती है मा बड़बड करती वहां से निकल जाती है लेकिन शाम को उन लोगों के घर कुछ लोग आते है अरे राम सुख्या जरा ये तो बतलाओ सपना के बारे में क्या सोचा है अरे का सचना है मास्टर जी पढ़ रही है जितना पढ़ सकती है पढ़े है फिर शादी करवा देंगे कोई अच्छा सा गाउं का ही लड़का देख लेंगे अरे तुम तो उसके पिता हो तुमको कुछ नहीं पता मा घबरा जाती है अरे का का मास्टर जी का पता नहीं का हो गया हम तो इससे पहले ही बोल रहे थे कि लड़की की जात है संभाल लो अरे भाभी जी आप भी ना कभी अच्छा भी सोच लिया करो अरे सपना क्या खेलती है होकी बड़े से बड़े आदमी भी नहीं जीत पाते हैं उससे कलगाउं में एक टीम आ रही है लड़कियों की होकी खेलने उसे भेज देना वहाँ शायद कुछ बात बन जाए अरे ना ना मास्टर जी कोई खेल वेल नहीं करवाना है हम लोगों को वो भी सहर के लोगों के साथ तो बिलकुल भी ना सहर के लोगों को ना कोई भिरोसा नहीं होता मास्टर जी अरे कैसी बात कर रही हो सपना की मा बुरा आदमी तो हर जगह मिल जावेगा उसके लिए सहर का और गाउं का हाँ हाँ मास्टर जी हम लोग तयार है कल आ जाएगी सपना वकत से मा के लाख मना करने पर भी पिता सपना को हौकी टीम के लिए भीज देते हैं शाम को सपना वापस आती है लेकिन लटकी मूँ से और का हो गया? मार खाई हो का? कौन मारेगा? कौन मारेगा हमें? कोई मार वार खाकर नहीं आए आर फिर सकल पर बारा क्यूं बज़े हैं? बताओगी? देखो मा, आप समझोगी नी बता कर फाइदा क्या है? अर बिट्या रानी हम तो समझेंगे ना हमें ही बता दे सपना पापा के गले लग जाती है पापा मैं ना सिलेक्ट हो गई हूँ भारत की होकी टिम में खेलने के लिए आरा, वाह यह तो बहुत ही खुसी की बात है मेरे बच्चे फिर मेरे गुडिया का है परसान है पापा मुझे दिल्ली जाना पड़ेगा आगे की प्रैक्टिस के लिए मा जो सारी बात सुन रही होती है जोर से चिलाती है एक पैसा नहीं है मेरे पास समझें कुछ नहीं दोंगे साधी के लिए लड़का फाइनल भी कर दिया है कल्ले का बेटा वो साधी कर लेगा तुमसे सपना पिता की और देखती है अरद्याक सपना खेलने दिल्ली जाना है तो सिर्फ इसी सरत पे है कि आकर कल्ले से बेटे से चुप चाप शाधी कर लेगी बोल अरथीक है ना कल्ले का बेटा तो बहुती समझदार है सरकारी नौकरी है उसकी मान गया वो तो सपना शाधी कर लेगी सपना भी धीरू जोकी कल्ले का बेटा था उसे जानती थी वो मन ही मन सोचती है कि शाधी तो वैसे भी होनी है लेकिन मा की ये शर्ट मान गई तो जीवन जीने का एक मौका तो जरूर मिलेगा? हाँ, मुझे मन्जूर है. तो कल मैं उन लोगों को बुला लू? पिता और सपना दोनों एक दुसरे को देखते हैं. अब मा ठीक है ना, बुलाने की क्या जूरत है? वो लोग पसंद कर रहे हैं ना मुझे, वही ठीक है. बस आप तो मेरा दिल्ली का बैक पैक कर दो. सपना दिल्ली जाती है, दिल्ली टीम के लिए खेलने के लिए. सपना खूब अच्छा खेलती है और गोल्ड मेडल जीत कर आती है. जब वो गाव आती है तो उसका जोरदार स्वागत होता है. हर कोई सपना सपना चिल्ला रहा होता है और सपना के पापा, तुम्हारी बेटी ने तो गाउं का नाम रोशन कर दिया है गाउं की तरफ से तुम लोगों को गाउं में पक्का मकान और सपना को परिशद में पक्की नौकरी देने के लिए हम तयार है अरा वाँ वाँ पक्का मकान ये तो बहुत अच्छी बात है लेकिन सपना की नौकरी नहीं चाहिए हमें हाँ कैसी बात करी हो सपना के मा लड़की की नौकरी रहेगी तो अपने पैरों पर खड़ी रहेगी किसी के आगे जुकने की जरूरत ना पड़ेगी अरा चुप रहो हम तो नौकरी ना करते हैं पर मजाल है कि किसी के आगे जुकने हो ना ना हमरी बेटी नौकरी नहीं करेगी पिता लाग समझाते हैं लेकिन मा नहीं मागती और फिर वो दिन भी आ जाता है जब सपना को अपने कहे अनुसार लड़के से शादी भी करनी पड़ती है ससुराल में ए बहु तू रोज रोज सुबह कहां जाती है घर का सारा काम निपटा कर कहां भागती है मा का घर तो पासी है वही निकल जाती है क्या नहीं मा जी मैं हौकी खेलने जाती हूँ मुझे खेलना पसंद है खेलना पसंद है अरे कैसी बात कर रही है बहू शादी के बाद तो कोई लड़की खेलती फेलती नहीं है वो घर का कामकाज देखती है सपना कुछ नहीं कहती वो एक रोज कमरे में अपनी अलमारी ठीक कर रही होती है कि तब सुनो वो जो लटक राया न क्या बोलता है उसे मडल सपना पती की बात सुनकर खुश हो जाती है उनके पास जाती है मैं सोची रही थी कि तुमने कभी पूछा क्यो नहीं ये मैडल है मैंने जीता है पता है हाकी में बड़ा मैदान बहुत से लोग दो टीम और फिर शुरू होता है जुनून पता है लगता है जैसे बस जिन्दगी यही है खेलते रहो भागते रहो दाडते रहो और लक्ष को पालो सुनना मैं ना भारत ये टीम के लिए खेलना चाती हूँ मा मा ए मा या तो आजरा सपना हैरान हो जाती है कि ये क्या हो गया पती अचानक से मा को क्यों बुला रहा है हाँ बेटा क्या क्या हो गया काहे गला फाड रहे हो मा ये सपना क्या कह रही है आरा बीवी तो बोलती ही रहती है बेटा लेकिन क्या हो गया चिल्ला क्यों रहे हो ऐसा क्या बोल दिया इसने मा ये बोल रही है कि इसको खेलना है भारत ये टीम के लिए सपना डर जाती है नहीं नहीं मा जी मैंने कहा कि मैं चाहती हूँ कि वो मैं बोला था ना शादी के बाद कोई खेलता नहीं घर का काम का आज देखता है लेकिन फिर भी सपना पती की तरफ देखती है जो मा की तरफ देख रहा होता है उसे गुस्सा तो आता है लेकिन करती भी तो क्या सास के सामने कैसे पती की क्लास लगाती अरे बेटा अब क्यों घुरे जा रहे हो बहु को मा अभी इस बात का फैसला करके जाना वरना ये तो तेरे कमरे से जाने के बाद मुझे अब चुप हो जाईए आप छोटी सी बात का बतंगर मत बनाएए चोटी सी बात? बहू, ये कोई चोटी बात नहीं है जो लडगी दिल्ली के लिए गोल्ड मैडल ला सकती है वो देश के लिए भी तो गोल्ड ला सकती है ना हम लोगों को किसी चीज की कमी नहीं है बहू घर का काम तो कोई भी कर लेगा लेकिन देश का नाम रौशन करने के लिए सपना चाहिए जा बहु तेरी ट्रेनिंग का सारा इंतजाम तेरे पती ने कर दिया है जा खेल और देश का नाम रौशन कर सपना की आँख में आसु आ जाते हैं वो सोचती है कि बेटियों को माईके के साथ अगर ससुराल में भी सहयोग मिले तो ऐसा कोई काम नहीं जो वो नहीं कर सकती है